हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम अजय सिसोदिया है और आप देख रहे हैं laravel 10। तो आज हम देखने वाले हैं कि हम vue 3 को कैसे यूज कर सकते हैं laravel 10 में। तो अगर आप बिगनर हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। तो देखेंगे थोड़ी टेस्टिंग करके, कंपोनेंट बना के भी देखेंगे और सब कुछ। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर मैंने कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं यहाँ पर जो जो हमें करना है। तो laravel 10 को आपको इंस्टॉल करना है, तो मैं कर चुका हूँ इसको, ठीक है, बहुत आसान है। उसके बाद सेकंड नंबर से हम देखेंगे। तो फर्स्ट वाला तो हमारा कंप्लीट ही समझ लीजिएगा। तो आप चाहे तो laravel न्यू कमांड करके यूज कर सकते हैं या फिर कंपोजर का यूज करके कर सकते हैं। तो आपके सिस्टम में नोड जेएस होनी चाहिए, नोड नोड तो वर्जन चेक कर सकते हैं, नोड जेएस एनपीएम, ठीक है, और पीएचपी, तो ये आपके सिस्टम में होना चाहिए। कंपोजर होना चाहिए अगर कंपोजर यूज कर रहे हैं तो, और अदरवाइज laravel यूज होना चाहिए, ठीक है, laravel इंस्टॉलर। तो पहला तो हम कंप्लीट कर चुके हैं, इसलिए आप welcome page देख पा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पर आपको npm install command चलाना होगा। उसके बाद npm install vue under at the next और vue loader next, ठीक है। तो यहाँ पर हम अगर बिगनर है लेवल पर है तो ये छोटी छोटी चीज़ें आनी चाहिए, ठीक है। आप देख पा रहे हैं यहाँ पर npm install किया तो यहाँ पर एक नोड मॉड्यूल्स करके फोल्डर आ गया, तो वहाँ पर आप ये डिपेंडेंसी हमारी हो गई है डाउनलोडेड। तो इसको चलाते हैं कमांड को, व्यू नेक्स्ट। तो शायद ये थोड़ा सा अभी कुछ एरर शो करेगा, मतलब ये अभी कमांड नहीं चलेगा। तो देखते हैं क्या करना है हमें। मैंने एंटर किया तो देखिए यहाँ पर कुछ एरर आ रही है, नो मैचिंग वर्जन फाउंड। तो मैचिंग वर्जन इसको नहीं मिला है। तो यहाँ पर हम थोड़ा सा क्या करेंगे कि वर्जन चेक कर सकते हैं आप, ठीक है। गूगल में जाके आप vue 3 का जो वर्जन है वो आप चेक कर सकते हैं। तो अगर आपको स्पेसिफाइड वर्जन अगर आपको पता है तो आप वो यहाँ पर लिख सकते हैं, जैसे मैंने नेक्स्ट लिखा था ना उसकी जगह, ठीक है। तो यहाँ पर मैं npm install vue underscore next करूँगा तो ये भी नहीं चल रहा है, अगर सिंगल चलाऊंगा तो, ठीक है। चलिए हमें पता चल गया है। तो अगर बिगनर है तो आपको काफ़ी चीज़ें पता चल रही है। चलिए यहाँ पर मैं ओपन कर लेता हूँ vue 3 वर्जन। तो वो रिलीजेस देख लेते हैं, वर्जन रिलीजेस। तो यहाँ पर आपको एक वर्जन होगा, मैं कॉपी पेस्ट कर लूँगा उसको, ठीक है। देखिए लेटेस्ट अगर हम इसको माने तो ये हम कर लेंगे। तो यहाँ पर मैं थोड़ा चेंज करूँगा, ठीक है। यहाँ से मैं थोड़ा सा चेंज कर लेता हूँ इस तरह से कुछ।
तो एक स्पेसिफाइड वर्जन अगर मैं देता हूँ तो शायद ये हमारा काम बन जाएगा। तो इस तरह से आप Vue 3 में आप प्रैक्टिस कर सकते हैं laravel के अंदर। तो एक प्रैक्टिस हो जाएगी तो आपको पता भी चल जाएगा कि कैसे हमें vue js के साथ काम करना है laravel के अंदर। तो देखिए यहाँ पर अब हम लिखेंगे यहाँ पर इंस्टॉल, और हमने vue at the rate करके एक जो वर्जन है वो हमने दे दिया है। तो अब देखिए हमारा बिल्कुल ठीक से ये काम करेगा। वीडियो अच्छा लगेगा तो दोस्तों लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर किया कीजिए, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है और इस तरह के वीडियोज़ मैं बनाते रहता हूँ। तो देखिए आगे चलिएगा, ये कंप्लीट हो गया। ओके, थर्ड नंबर देखेंगे, हमें एक प्लगइन इंस्टॉल करना होगा, ठीक है, at the rate Vite J S और oblique slash plugin dash Vue करके। तो अब थोड़ा सा कॉन्फ़िगर करने के लिए हमें यहाँ पहले से जब laravel इंस्टॉल करते हैं तो हमें एक डिफ़ॉल्ट वाइट डॉट कॉन्फ़िगरेशन की एक फाइल मिलती है। तो बस दो लाइन ऐड करनी है, तो ये Vue from Vite J S plugin Vue और यहाँ पर लिखना है व्यू और कॉमा लगा देना है कुछ इस तरह से, कंप्लीट, बस इतना करना था। और अब हम यहाँ पर vue js करके एक फाइल है, हमारे ऐप डॉट जे एस करके एक फाइल होगी, वहाँ पे छोटा करना है, इंपोर्ट कर लेना है क्रिएट ऐप को फ्रॉम व्यू और इंपोर्ट ऐप this और ये क्रिएट ऐप और इसमें ऐप आप यहाँ पर माउंट करा लेंगे। तो हमें एक कंपोनेंट बनाना होगा ऐप डॉट व्यू करके, वो भी हम बना लेंगे। तो पहले ऐसा कर लेते हैं, ये काम हम पहले कर लेते हैं, अ, जैसे यहाँ से ये उठा लेते हैं। तो हम ऐप नाम का जो कंपोनेंट है वो बना लेते हैं, तो इसको यहाँ बना लेंगे। मैं स्क्रिप्ट लिख देता हूँ, वो आगे हम देखेंगे हमें क्या यूज़ करना है। देखिए यहाँ पर हो ना ऐप डॉट बी व्यू करके यही कंपोनेंट बनाना है हमें। तो यहाँ पर मैं एक यहाँ पर बना लिया मैंने, यहाँ पर सब नीचे में एक ऐप करके एक ब्लेड फाइल है मेरे पास पहले से बना रखी मैंने, तो यहाँ पे कॉपी पेस्ट मैंने किया हुआ। देखो ये कॉन्फ़िगरेशन नेट पर जाएंगे ना पूरा ऐसे ही डाउनलोड करके आप, तो यहाँ समझ में आ जाएगा। तो इन्हें रिएक्ट के लिए किया था मैंने, लास्ट पे मैं इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ व्यू के लिए, इस तरह से कुछ आ जाएगा, ठीक है। नीचे एक डिव है, आईडी ऐप है उसकी, और यहाँ पर वीट और resource J S app dot J S file. तो ये जो ऐप डॉट जे एस फाइल है इसी के अकॉर्डिंग वो चलेगा, ठीक है। उसी फाइल में जाके कॉन्फ़िगर करेंगे। सिंपल इतना करना था। यहाँ लिख देता है P H P artisan serve, ठीक है। तो यहाँ पर अब यहाँ लिखते हैं N P M run tab, बस इतना करना था। ये हमारा हो जाएगा स्टार्ट। तो अब आप vue js में काम कर पाएंगे। तो इस तरह प्रैक्टिस कर सकते हैं, तो एक आदत पड़ जाएगी इसमें धीरे धीरे। अगर आप बिगिनर हैं तो एक आइडिया आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो हम अकेले यहाँ पर vue js का यूज करेंगे ना तो हमें समझ में आ जाएगा कैसे होगा। उसके बाद पैकेजेस यूज करेंगे तो आसानी से समझ में आ जाएंगे। तो देखिए कंपोनेंट हमारा ठीक से काम कर रहा है यहाँ पर। तो अब आप चाहें तो यहाँ पर मैं थोड़ा चेंज करके दिखाता हूँ आपको।
तो इस तरह से ही हमारा जो है ठीक हो जाएगा। ये हो गया। अब मैं यहाँ क्या करता हूँ, यहाँ पर अभी टेम्पलेट कंपोनेंट्स नाम का एक फोल्डर बना लेता हूँ जेएस के अंदर, और यहाँ पर अपने कंपोनेंट्स रख सकते हैं, व्यू कंपोनेंट्स, ठीक है। यहाँ एक फॉर्म, एक एग्जांपल के तौर पर एक फॉर्म यू का यूज कर लेता हूँ मैं, ठीक है। तो फॉर्म इंपॉर्टेंट है, आगे भी आपके काम आएगा, थोड़ा आइडिया हो जाएगा, ठीक है। तो एक यहाँ ले लेते हैं। उसके बाद में एक आपको यहाँ ये भी दिखाऊंगा बूटस्ट्रैप को आप का लिंक कैसे दे सकते हैं, इंपोर्ट कैसे कर सकते हैं, वो भी हम देखेंगे। एक सबमिट बटन ले लेता हूँ सिंपल, और अब मुझे यहाँ पर देना रहेगा, इंपोर्ट करना रहेगा, जो ऐप व्यू कंपोनेंट में कर लेता हूँ। Import from form from components के अंदर फॉर्म है, और यहाँ कुछ लिख देता हूँ नीचे, एज अ टैग यूज होता है आपको पता है कंपोनेंट, तो फॉर्म कंपोनेंट एक एरर शो कर रहा है यहाँ पर, उसको मैं ठीक करना होगा। तो यहाँ पर मैं इसको डॉट व्यू लगा देता हूँ। अब देखिए हमारा ठीक से काम कर रहा है, लेकिन फॉर्म का तो कुछ भी नहीं आया यहाँ पर, फॉर्म का तो कुछ भी नहीं आया, तो मुझे यहाँ चेंज करना होगा कुछ। ओके, अब आपने देखा होगा vue3 में हम यहाँ पे एक सेटअप यूज करते हैं, तो आपको यहाँ पर लिखना होगा सेटअप, और यहाँ देखिए वो फॉर्म हमारा आ चुका है, ठीक है। कंपोजिशन एपीआई का सुना होगा नाम, नहीं सुना है तो वीडियो देखिएगा, मैंने बना रखे इस पर, मैं वहाँ सेटअप लिख देता हूँ, ठीक है। तो, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर मैं एक और खोल लेता हूँ सीएमडी, और यहाँ लिखता हूँ laravel API के फोल्डर, इस फोल्डर में चला जाता हूँ पहले, ठीक है। npm install bootstrap, मैं बूटस्ट्रैप को इंस्टॉल कर लेता हूँ, ठीक है। मेरा जो मेरा जो प्रोजेक्ट है वो laravel API नाम दे रखा है मैंने उस फोल्डर का। तो यहाँ पर हमारा बूटस्ट्रैप आ गया, आप देख सकते हैं बूटस्ट्रैप कहाँ है, लोकेशन, ठीक है, नोड मॉड्यूल्स के अंदर, ठीक है। इस तरह देख सकते हैं, बस उसी को करना है आपको, इंपोर्ट लिखना है, ठीक है। तो मेन वाले जो कंपोनेंट है वहाँ कर लेता हूँ मैं इसको, इंपोर्ट बूटस्ट्रैप डिस्ट और सी एस एस, वो पाथ दे देना आपको bootstrap dot C S S, ठीक है, जहाँ पर भी है नोट वॉल्यूम में। मैं इस तरह से चेंज कर लेता हूँ। देख पा रहे हैं आप यहाँ पर भी एक एरर शो कर रहा है, थोड़ा चेंज कर लेता हूँ। तो मैं यहाँ पर ओके, मैंने यहाँ पर स्ट्रिंग कंप्लीट नहीं की थी, ठीक है, कोट्स मैंने कंप्लीट कर दिया, क्लोज कर दिया। अब देखिए यहाँ पर हमारे बूटस्ट्रैप ठीक से काम कर रही है। तो अब आप यहाँ पर बूटस्ट्रैप का भी काम करना सीख जाएंगे, तो छोटे छोटे प्रोजेक्ट बनाना आप सीख सकते हैं यहाँ पर laravel के अंदर। तो एक प्रैक्टिस हो जाएगी, आइडिया भी हो जाएगा जब आप इनर्शिया जेएस का यूज करेंगे आगे, और vue js तो चलेगा ही, तो वहाँ पर आपको ये समझ में आ जाएगा बेसिक कि हो क्या रहा है। तो दोस्तों वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, इससे हमें मोटिवेशन मिलता है। तो यहाँ मैंने क्लास लगा के भी दिखा दिया आपको बूटस्ट्रैप की ठीक से काम कर रही है, और इतना कीमती सामान आपने इस वीडियो के लिए निकाला, उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। तो इससे पहले वाले वीडियो जरूर देखिए, मैंने रिएक्ट की कॉन्फ़िगरेशन मैंने करना बताया था, रिएक्ट को कैसे यूज करते हैं, ये था व्यू का, बस सिंपल। अब आप आगे।